हेलो बच्चों, good morning, class eleventh, subject biology. आज आप लोग को इस क्लास में जीव जगत का वर्गीकरण के विषय में हम जानकारी देंगे। सर्वप्रथम जीव जगत का वर्गीकरण पद्धति क्या होता है, तो सर्वप्रथम अरस्तु ने जो है जीव जगत का वर्गीकरण पद्धति दिया था। अरस्तु ने जो है पौधों को जो है तीन श्रेणी में विभाजित किया, शाक, झाड़ी, वृक्ष। शाक जो होते हैं छोटे पौधे होते हैं, झाड़ी जो झाड़ी नुमा होते हैं, और वृक्ष जो लंबे पौधे होते हैं, बड़े पौधे होते हैं। इस प्रकार से इन्होंने पौधे को तीन भागों में विभक्त किया। इसके उपरांत जंतुओं को जो है आरबीसी और आरबीसी जिनमें नहीं है, दो अलग कैटेगरी में जो है विभक्त किया। इस प्रकार से ये जीवों का जो है वर्गीकरण पूर्णतः रूप से नहीं हो सका। द्विजगत वर्गीकरण पद्धति जो है कैरोलस लीनियस ने दिया। इन्होंने जो है पादप जगत और जंतु जगत यानी कि प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम दो भागों में विभक्त किया। लेकिन इन, इनकी भी वर्गीकरण पद्धति में जो है कुछ कमियां थीं, इसलिए इसको भी जो है नहीं माना गया। आगे चलकर जो है पांच जगत वर्गीकरण पद्धति ये जो है आर एच व्हिटेकर द्वारा प्रतिपादित किया गया सन उन्नीस सौ उनहत्तर में। इन्होंने जो है आप जानते हैं कि जीव विविधता के अंतर्गत जो है 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन जातियां जीवों की पाई जाती हैं। इसको जो है इन्होंने पांच श्रेणी में विभक्त किया। इन्होंने जो इसके पहले जब दो जगत की श्रेणी थी, दो जगत वाले वर्गीकरण की कमियों को दूर करने के लिए व्हिटेकर द्वारा जो है प्रस्तावित पांच जगत वाली प्रणाली ने ले लिया, यानी कि इन्हीं के प्रणाली का जो है महत्वपूर्ण स्थान है। इसको पांच भागों में डिवाइड किया गया। पहला जो था मोनेरा, दूसरा प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा, अगला नंबर पादप, इसके बाद कवक और इसके बाद जंतु। चूंकि आप लोग जानते हैं कि प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है और एक जो है यूकैरियोटिक कोशिका होती है। प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत मात्र नीले हरे शैवाल, जीवाणु, माइकोप्लाज्मा आते हैं और बाकी जितने भी जीव होते हैं सभी जीव जो है यूकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत आते हैं। तो जो प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले जीव थे उनको मोनेरा में रखा गया और जो यूकैरियोटिक वाले जीव हैं उनको प्रोटिस्टा में रखा गया।
इसके बाद पादप में यूकैरियोटिक, बहुकोशिकीय और स्वपोषी थे। इनको पादप में रखा गया क्योंकि पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इस प्रकार अगला नंबर जो कवक का था, इसमें यूकैरियोटिक, बहुकोशिकीय, परपोषी और अवशोषण, ये भोजन को अवशोषण करते हैं और परपोषी होते हैं और बहुकोशिकीय होते हैं। इसलिए जो इनको इस श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है पादप के श्रेणी में, क्योंकि ये परपोषी हैं और ये जो है ये कवक परपोषी हैं और पादप जो है स्वपोषी, इसलिए जो है कवक को हम पादप की श्रेणी में नहीं रखेंगे। इसके बाद जंतु, जंतु में यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय होते हैं, परपोषी होते हैं जंतु, यानी कि दूसरे के ऊपर भोजन के लिए आश्रित होते हैं। ये अंतर्ग्रहण होते हैं, यानी कि भोजन को चबाकर जो है खाते हैं, अवशोषित नहीं करते हैं। इसलिए जंतु को जो है हम कवक की श्रेणी में नहीं रख सकते। यानी कि आर एच व्हिटेकर ने जो है ये पांच जो है जगत को बनाया, जिसके अंतर्गत इनकी श्रेणियां जो है विभाजित की। अरस्तु जो है जंतु विज्ञान के पिता माने जाते हैं। और कैरोलस लीनियस जो है वर्गिकी के पिता, जीव जगत के नामकरण की द्विपद नाम पद्धति के प्रेषक माने जाते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे बच्चों कि जीव जगत है, जीव जगत जो हम लोग पांच जगत को वर्गीकृत करे हैं उसके विषय में यहाँ पे जानकारी आप लोग को दी जा रही है। कोशिकीय संरचना के आधार पे कोशिका, कोशिका जो है दो प्रकार का होता है, एक प्रोकैरियोटिक और एक यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक के अंतर्गत जीवाणु, नीला हरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा, आर्की बैक्टीरिया आदि आते हैं और बाकी जितने भी जीवधारी होते हैं सभी जो है यूकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत आते हैं। कोशिका के विषय में आप लोग को आगे हम विधिवत तरीके से बताएंगे। तो जो यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक कोशिका थी वो जो किसमें चली गई, मोनेरा जगत के अंतर्गत चली गई। इसके बाद जो यूकैरियोटिक कोशिका बची है, इसके बाद अगला जो नंबर है कोशिकीय संगठन के आधार पे हम इसको जो दो भागों में विभाजित किए, एक होता है एक कोशिकीय और दूसरा होता है बहुकोशिकीय। जिसके अंदर एक कोशिका वाले जीव पाए जाते हैं उनको जो है हम प्रोटिस्ट, प्रोटिस्टा के अंतर्गत हम रखे हैं, और जो बहुकोशिकीय जीव होते हैं, इसके बाद देखिए आगे यहाँ पे जो है पोषण के आधार पे बांटे हम। पोषण के आधार पे स्वपोषी होते हैं, परपोषी होते हैं। जो स्वपोषी होते हैं उसके अंतर्गत पादप आते हैं, इसके बाद से फिर इनको हम भोजन के आधार पर विभाजित किए। तो भोजन ग्रहण करने की विधि के आधार पर जो है दो प्रकार की विधियां होती हैं, अवशोषण होता है और अंतर्ग्रहण होता है। तो अवशोषण जो है कवक करता है और अंतर्ग्रहण जो है जंतु करता है। यानी कि जंतु की जो श्रेणी आएगी वह यूकैरियोटिक होगी, बहुकोशिकीय होंगे, परपोषी होंगे और अंतर्ग्रहण भोजन करेंगे। इसके बाद जो कवक होते हैं ये भोजन को अवशोषित करते हैं, परपोषी होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं और यूकैरियोटिक कोशिकीय होते हैं। इस प्रकार से आप लोग को जीव जगत की संरचना के विषय में हम जानकारी दी है। इसको आप लोग घर पे रिवाइज करिएगा। आगे आप लोग को आगे की चीजें जो है बताई जाएंगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.